दोस्तों उत्तर परदेश में 8 विधान सभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव से पहले BJP को एक बहुत बड़ा जटका लगा है वैसे तो उत्तर परदेश में आप सभी जानते होंगे कि विधान सभा चुनाव में BJP ने परचंड बहुमत हासिल की और अपनी सरकार चला रही लेकिन जो ये 8 ऐसी सीटे हैं जहांपर अब कुछी महीनों के बाद या हम ये कहें कि कुछ दिनों के बाद विधान सभा के उप करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजाए उत्तर परदेश के गोरख पुर जिले में लोग सभा चुनाव से ठीक पहले भाजपा से हाथ मिलाने वाली निशाद पार्टी ने अब बगावती तेवर अपना लिये हैं जो जानकारी मिल रही है वो ये है कि पार्टी ने रास्त्री अधक्ष जेपी नड़ा और मुख्य मंत्री योगी आधितनात पर निशाद आरचणवा मच्छवा समाज की राजनीतिक भागी दारी का वादा ना पूरा करने का आरोप लगा दिया है साथ ही तीन दिवसी आंदोलन का भी ऐलान कर दिया है बी जेपी के पार्टी की महत्पूर बैठक बुदवार को पादरी बाजार इस्तित कार्याले में हुई है राक्ष्ट्री अधक्ष जोकी निशाद पार्टी के हैं डाक्टर संजय निसाद के मौजुदगी में कहा गया है कि निसाद आरक्षण की आग फिर सुलगेगी और इस मामले में पार्टी आरपार की लड़ाई लड़ेगी उन्होंने कहा कि भाजपा ने सबका साथ सबका विकास का नारा दिया था अब इस नारे को पूरा करने का वक्त आ गया है हमेशा से धोका खाया समाद जा गया है अब जो धोका देने का प्रियास करेगा वा खुद और इसी मामले को ले करके निशाद पार्टी ने बीजेपी से गड़बंधन से यानि कि अपना रिष्टा अलग करने का भी ऐलान कर दिया है तो ये उप चुनाव से पहले बीजेपी के लिए बहुत बड़ा जटका है और ऐसा होता है तो जो आने वाले चुनाव तो उसमे बीजेपी को जटका लगे गया ही लगेगा साथ ही साथ जो छितरी दल है वो लगातार बीजेपी के वोट बैंक को और भी ज़्यादा डैमेज कर सकते हैं आप किस पर क्या रहा है नीचे कॉमेंट वाक्त में जरूर बताएए वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं कुछ और खबर करें